आज की ये कहानी है हमारे देश के पांचवें उपराष्ट्रपति और हमारे देश के कार्यकारी राष्ट्रपति की, और इनका नाम है b d jatti, basappa danappa jatti. इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे और आप देखेंगे ये पिक्चर आप लोग देखिए, b d jatti साहब हैं और ये आप देखिए हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी आप लोग देख रहे हैं उन्हें। तो इनके बारे में हम लोग b d jatti साहब के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और अगर हम लोग b d jatti के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 10 सितंबर 1912 को बीजापुर जिले के सा, सावालबी ग्राम में हुआ था इनका जन्म। इनका पूरा नाम क्या है? basappa danappa jatti. बीजापुर जिला कर्नाटक का विभाजित भाग भी बना। जब इनका जन्म हुआ तो गांव में मूलभूत सुविधाओं का सर्वथा अभाव था और इनका ग्राम मुंबई प्रेसिडेंसी की सीमा के निकट था और इस कारण वहां की भाषा मराठी थी और कन्नड़ भाषा नहीं थी। श्री बसप्पा के दादाजी ने सवालगी ग्राम में एक छोटा सा घर तथा जमीन का एक टुकड़ा खरीद लिया था, लेकिन आर्थिक परेशानी के कारण घर और जमीन को गिरवी रखना पड़ा ताकि परिवार का जीवन निर्वाह किया जा सके। तो आप सोचिए कितनी बुरी स्थिति से आप देखिए गरीबी से निकले हुए हैं। इनके अगर हम लोग विद्यार्थी जीवन की बात करें तो उस समय सवालगी ग्राम में दो स्कूल थे जो प्राथमिक स्तर के थे, एक लड़कों का स्कूल, दूसरा लड़कियों का स्कूल। बसप्पा बचपन में काफी शरारती थे, वह शरारत करने का मौका तलाश करते थे। बसप्पा अपनी बड़ी बहन के बालिका स्कूल में पढ़ने जाते, वह इनकी सुरक्षा करती थी और दूसरी कक्षा के बाद इन्हें लड़कों के स्कूल में दाखिला प्राप्त हो गया। चौथी कक्षा उत्तीर्ण करने के बाद इन्हें ए भी स्कूल में भर्ती कराया गया जो उसी वर्ष खुला था। यह स्कूल काफी अच्छा था और वे ए भी स्कूल की पढ़ाई समाप्त करने के बाद बसप्पा सिद्धेश्वर हाई स्कूल बीजापुर गए ताकि मैट्रिक स्तर की परीक्षा दे सकें। फिर आप देखिए उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने मैट्रिक परीक्षा पास कर ली। तब यह स्कूल के छात्रावास छात्रावास में ही रहा करते थे। वह खेल कूद में भी रुचि रखते थे। इन्हें फुटबॉल और तैराकी के अलावा कुछ भारतीय परंपरागत खेलों में भी रुचि थी, जैसे खो खो हो गया, मलखम्ब, कुश्ती, सिंगल, ये आप देखिए बार एवं डबल बार पर कसरत करने का भी इन्हें शौक था। इन्होंने लगातार दो वर्ष तक लाइव वेट वाली कुश्ती चैंपियनशिप भी जीती थी। तो पहलवान आप लोग कह सकते हैं। इनके अगर हम लोग वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य जीवन की बात करें तो उस समय बाल विवाह की सामान्य प्रथा थी। जब आप सोचिए 1922 के आसपास आप लोग देखिए शादी हो जाती थी बच्चों की, बच्चों को मालूम ही नहीं रहता था कि उनकी शादी तय हो गई या हो गई।
इस प्रथा की चपेट में बसप्पा भी आए। 1922 में इनका विवाह भा, भावानगर की संगमा के साथ संपन्न हुआ, जो रिश्ते में इनके पिता की बहन की पुत्री लगती थी। विवाह के समय आप देखिए बसप्पा की उम्र मात्र 10 वर्ष थी और वधु संगमा की आयु केवल 5 साल थी। बाल विवाह की प्रथा के अंतर्गत विवाह छोटी उम्र में होते थे, लेकिन कन्या को ससुराल कुछ वर्षों बाद ही भेजा जाता था। शादी शुरुआत में तय कर दी जाती थी, लेकिन आप देखेंगे बाद में छोटी से बड़ी उम्र हो जाती थी इन लोगों की, तभी शादी पूरी होती थी, एक तरह से भेजा जाता था एक दूसरे के यहाँ। अगर हम लोग इनके व्यवसायिक जीवन की बात करें तो बसप्पा की कानून की जो पढ़ाई अधूरी रह गई थी वह इन्होंने टिक्केकर नामक तहसीलदार और एवं प्रथम श्रेणी के दंडनायक रहे व्यक्ति की अभिप्रेरणा से पूरी की। तब वह कानून की शिक्षा के प्रति पूर्ण समर्पित हुए और इस दृष्टि से यह मानना उपयुक्त होगा कि टिक्केकर इनके परम मित्र, दार्शनिक और पथ प्रदर्शक साबित हुए। अक्टूबर 1940 में बसप्पा ने कठोर श्रम द्वारा मुंबई विश्वविद्यालय से एलएलबी की डिग्री कर ली। उपाधि प्राप्त करने के बाद उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ इकतालीस से 1945 तक बसप्पा ने जमाखंडी में बकालत वकालत भी की कानूनी, और इस दौरान इनका उद्देश्य गरीबों की मदद करना रहा। अपने मुवक्किलों को न्याय दिलाने के लिए वह संबंधित कानूनी मामलों में काफी मेहनत करते थे और पारिश्रमिक की कोई परवाह नहीं करते थे। इनके ज्यादातर ग्राहक ग्रामीण समुदाय के होते थे। इनका सहृदयता पर ईश्वर का आशीर्वाद बरसा और उन्होंने कई महत्वपूर्ण कानूनी मामलों में सफलता भी प्राप्त की और इससे इनका नाम जामाखंडी के प्रसिद्ध वकीलों में आ गया था। अब बात आती है इनके राजनीतिक जीवन की, राजनीतिक जो सफर रहा इनका, तो आप देखेंगे उन्नीस सौ बावन के भार उन्नीस सौ बयालीस के, माफ करिए, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में बसप्पा ने प्रजा परिषद पार्टी की ओर से प्रतिनिधित्व किया। जामाखंडी की प्रजा प्रजा परिषद पार्टी ने इन्हें सेक्रेटरी का पद प्रदान किया था और इन दिनों बसप्पा को यह पसंद नहीं था कि इन्हें कांग्रेसी कहकर संबोधित किया जाए। और 15 अप्रैल आप देखेंगे 18 अप्रैल 1945 को वह जामाखंडी स्टेट के मंत्रिमंडल में भी शामिल हो गए थे। और 25 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यह प्रजा परिषद पार्टी की ओर से जामाखंडी स्टेट के मुख्यमंत्री भी निर्वाचित हुए। लेकिन जब राज्यों के पुनर्गठन का समय आया तो जामाखंडी स्टेट स्वतंत्र भारत का एक अभिन्न हिस्सा बन गया था। फिर आप देखिए उन्नीस सौ बावन में भारतीय गणराज्य का प्रथम आम चुनाव हुआ और इन इसमें बसप्पा ने कांग्रेस के टिकट पर जामाखंडी सीट से विधायक का चुनाव लड़ा और शानदार अंतर के साथ जीत भी दर्ज की थी। मुंबई राज्य में पहली जन चयनित लोकप्रिय सरकार बनी। मोरारजी देसाई प्रथम मुख्यमंत्री निर्वाचित हुए और बसप्पा को उपमंत्री का उपमंत्री का दर्जा प्राप्त हुआ। यह शांतिलाल शाह के साथ कार्य करने लगे, जिनके पास स्वास्थ्य और श्रम के महकमे थे, मंत्रालय थे। शांतिलाल शाह ने बसप्पा जत्ती को कार्य हेतु पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान की और इन्हें लगता था कि यह स्वयं कैबिनेट मिनिस्टर हैं। और 1 नवंबर 1956 को आप देखेंगे मुंबई प्रोविंस में जो हिस्सा कन्नड़ भाषी प्रदेश था उसे अलग करके मैसूर में मिला दिया गया और इस प्रकार बसप्पा जमा जमा जामाखंडी की जिस सीट से विधायक निर्वाचित हुए वह सीट मैसूर विधानसभा के अंतर्गत आ गई थी।
फिर आप देखिए 10 मई उन्नीस सौ सत्तावन को इन्हें मैसूर राज्य की भूमि सुधार समिति का चेयरमैन भी बना दिया गया और इन्होंने, उन्होंने यहाँ आवेतनिक रूप से पूर्ण निष्ठा के साथ काम किया था। अगर उपराष्ट्रपति पद की बात करें तो आप देखेंगे कि इन्होंने 27 अगस्त 1974 को बसप्पा उपराष्ट्रपति पद का चुनाव काफी अंतर के साथ जीत गए थे। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि उपराष्ट्रपति का चुनाव आपकी राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों के द्वारा होता है। इन्हें अठहत्तर दशमलव सात प्रतिशत मत प्राप्त हुए थे। इनके निकटतम प्रतिद्वंदी श्री एन ई होरो को शर्मनाक पराजय का सामना करना पड़ा था, जो विपक्ष की कई पार्टियों के संयुक्त उम्मीदवार थे। और 31 अगस्त 1974 को इन्हें राष्ट्रपति फ़ख़रुद्दीन अली अहमद ने उपराष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण कराई थी, जो राष्ट्रपति भवन के अशोक हॉल में सुबह 8:30 बजे संपन्न हुई थी। शपथ ग्रहण समारोह के दौरान प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, उनके कैबिनेट के सहयोगी पूर्व उपराष्ट्रपति जे उपराष्ट्रपति जी एस पाठक तथा बसप्पा की पत्नी संगमा भी मौजूद रहीं। यह 10 मिनट का संक्षिप्त समारोह था। इसके तुरंत बाद आप देखिए b d जत्ती राजघाट गए और महात्मा गांधी की समाधि पर श्रद्धांजलि अर्पित की। 31 अगस्त 1974 को बासप्पा द्वारा पदभार संभालने के साथ ही भारत सरकार के गजट में अधिसूचना प्रकाशित की गई और जिसका क्रमांक एस ओ पाँच सौ इकसठ ई दिनांक 31 अगस्त 1974 था। और उपराष्ट्रपति के रूप में उन्होंने अपना दायित्व बेहद कुशलता के साथ निभाया। राज्यसभा के सभापति के रूप में भी इन्होंने सदन का निष्पक्ष संचालन किया था। और जो उपराष्ट्रपति होता है ना, वही आप देखते हैं कि राज्यसभा का सभापति भी होता है, ठीक है, लेकिन राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है उपराष्ट्रपति, ये भी याद रखिए। इन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया। 11 फरवरी 1977 को फ़ख़रुद्दीन अली अहमद की मृत्यु राष्ट्रपति पद पर रहते हुए हुई थी और पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा भी होगा, उनके बारे में हम लोगों ने बात की है। एक ओर जहाँ दिवंगत राष्ट्रपति के अंतिम संस्कार की रूपरेखा तैयार की जा रही थी, वहीं दूसरी ओर संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार उपराष्ट्रपति b d जत्ती को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाए जाने की औपचारिकताएं भी पूर्ण की जा रही थी। जब आप देखिए राष्ट्रपति किसी भी कारण से पद पर नहीं रहता है, वो खाली हो जाता है तो उपराष्ट्रपति साहब के पास आ जाता है, उपराष्ट्रपति साहब राष्ट्रपति बन जाते हैं। पूर्व रा-, पूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय फ़ख़रुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के 2 घंटे बाद भी b d जत्ती को प्र-, प्र-, प्रता सुबह के शाम प्रातः 10:35 बजे कार्यवाहक राष्ट्रपति की शपथ ग्रहण कराई गई थी। सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश एम एच बेग ने basappa danappa jatti को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में राष्ट्रपति भवन के अशोक हॉल में साधारण समारोह के दौरान शपथ ग्रहण कराई थी और बसप्पा ने यह पदभार 24 जुलाई 1977 तक संभाला। इस दौरान उन्होंने छठवीं लोकसभा के नए सत्र का शुभारंभ होने पर सदन को संबोधित भी किया था। इसके बाद नीलम संजीव रेड्डी देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए और इनके निर्वाचन होने के बाद भी b d जत्ती ने 4 सितंबर, सितंबर 1977 से 24 सितंबर 1977 तक कार्यवाहक राष्ट्रपति का दायित्व निभाया, क्योंकि नीलम संजीव रेड्डी इस दौरान न्यूयॉर्क में चिकित्सा हेतु गए थे।
जब श्री नीलम संजीव रेड्डी राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हो गए तो b d जत्ती ने कार्यवाहक राष्ट्रपति का पदभार त्याग दिया और 25 जुलाई 1977 को 77 को इन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति का पदभार छोड़ा और 30 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी को उनका उपराष्ट्रपति पद का कार्यकाल भी समाप्त हो गया था। पांच साल का रहता है ना। एक सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी को उपराष्ट्रपति पद की गरिमा के अनुकूल निर्णय लेते हुए इन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया और बेंगलोर लौट आए। धार्मिक गतिविधियों की बात करें तो जत्ती एक आप देखते हैं कि धार्मिक इंसान थे, वह धार्मिक संस्था बसवा समिति के अध्यक्ष भी थे। उनकी संस्था ने 21वीं शताब्दी के सभी महापुरुषों, संत, दर्श, दर्शन शास्त्री और धर्म प्रचारक जुड़े हुए थे। और बसप्पा समिति की स्थापना आप देखिए उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी, जो उस समय वीर शैविज्म और सरनास पर विविध किताबों का प्रकाशन करती थी। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य सामाजिक सेवा करना था। फिर आप देखिए इनका अंतिम समय आता है। जीवन के अंतिम समय में b d जत्ती बेंगलोर में ही थे। उल्टी व पेट दर्द की शिकायत के कारण 7 जून 2002 को प्रातःकाल इन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया और उसी दोपहर को उनका डेथ हो गई थी, उनकी मौत हो गई थी। और इस प्रकार परंपरावादी युग का अंत हो गया, जिसमें जिससे गांधी दर्शन भी समाहित था। और उस समय इनके परिवार में पत्नी, तीन पुत्र और एक पुत्री थे। तो एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं कि किस, किसकी है, b d जत्ती साहब की है, basappa danappa jatti साहब की है। तो ये राष्ट्रपति, फिर चाहे वो आपके कार्यवाहक राष्ट्रपति हों या परमानेंट हो, उनके बारे में हम लोग बात करते रहेंगे। अगर आपकी भी दिलचस्पी है किसी के बारे में जानने की तो आप लोग भी उसका नाम बता सकते हैं।